Dear students and parents, मैं डॉक्टर मृणाल DREAM MBBS से, और इस वीडियो में मैं बात करने आया हूं Dr. Sirajul Islam Medical College के बारे में, जो कि बांग्लादेश की एक प्राइवेट मेडिकल कॉलेज है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इसका इंट्रोडक्शन, थोड़ी सी हिस्ट्री, यहाँ पे क्वालिटी ऑफ एजुकेशन कैसा है, इसका Infrastructure कैसा है, इसका हॉस्पिटल कैसा है, यहाँ पे Admission Process कैसा है, Advantages क्या क्या हैं, Disadvantages क्या क्या हैं और इसकी Fee Structure कैसी है। यानी कि अगर आप mbbs in bangladesh plan कर रहे हैं और स्पेशली अगर आप Dr. Sirajul Islam Medical College में Admission प्लान कर रहे हैं, तो जब तक ये वीडियो खत्म होगी आपको कॉलेज के बारे में ए टू जेड डिटेल पता होगा, यानी कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा। तो आइए शुरू करते हैं। Dr. Sirajul Islam Medical College and Hospital 2011 में स्टेब्लिश हुई थी। इसे स्टेब्लिश किया था लेट Dr. Sirajul Islam ने और उन्हीं के नाम पे इस कॉलेज का नाम पड़ा। लेट इसलिए बिकॉज इनका देहांत हो गया, डेथ हो गया 2015 में। अभी फ़िलहाल जो इस कॉलेज के चेयरमैन हैं बोर्ड मेंबर के, वो इनके बेटे हैं डॉक्टर रुबियत इस्लाम। कॉलेज का जो पहला सेशन हुआ था, फर्स्ट सेशन ऑफ जो Admission हुआ था स्टूडेंट्स का, जो पढ़ाई स्टार्ट हुई थी, वो 2011-12 सेशन में ही हुआ था। और जो फर्स्ट क्लास स्टार्ट हुई थी, होता ना फर्स्ट डे किसी नए कॉलेज का, वो हुआ था आपको 17 जनवरी 2012। और इस डे को मनाया भी जाता है Sirajul Islam Medical College Day, SIMC Day के नाम से। अब आपको सबको पता है कि जो बांग्लादेश में Admission होता है, जो काउंसलिंग होता है, वो थोड़ा डिले चलता है। तो 11-12 सेशन का जो क्लास स्टार्ट होता है वो अगले साल तक चला ही जाता है, जनवरी फरवरी तक क्लास स्टार्ट होने थोड़ा डिले होता है। तो 11-12 सेशन का Admission था, क्लास चालू हुई थी 17 जनवरी 2012 को, जिसको मनाया जाता है Sirajul Islam Medical College Day के नाम से। कॉलेज की Infrastructure की मेन जो बात करें तो जो एक एकेडमिक बिल्डिंग होती है जहाँ क्लासेस चलती है, एक हॉस्पिटल होता है जहाँ पे आपकी क्लिनिकल, प्रैक्टिकल और हॉस्पिटल है जहाँ आप इंटर्नशिप करते हैं। तो जो इसकी एकेडमिक बिल्डिंग है जहाँ क्लासेस चलती है, ये 12 स्टोरी है, यानी कि 12 फ्लोर्स की है, ठीक है। और जो इसकी हॉस्पिटल है वो 21 फ्लोर की है, यानी कि 21 स्टोरी बिल्डिंग है, जिसमें 500 बेड की कैपेसिटी है। अब आप देखिए, एकेडमिक बिल्डिंग और हो गया हॉस्पिटल, इन दोनों की जो दूरी है, डिस्टेंस की बात करें तो एक दूसरे से 100 या 150 मीटर दूरी पे है। जो मेनली थियोरेटिकल सब्जेक्ट्स हैं उनकी क्लासेस लगती है आपको एकेडमिक बिल्डिंग में, और जो क्लिनिकल सब्जेक्ट्स हैं उनकी क्लासेस लगती है आपको हॉस्पिटल बिल्डिंग में। Subjects like anatomy, physiology, biochemistry, pathology, microbiology, pharmacology, forensic medicine, community medicine, इनकी क्लासेस चलती है आपको एकेडमिक बिल्डिंग में। और subjects like medicine, surgery, gynaecology and obstetrics, paediatrics, ophthalmology, ENT, cardiology, oncology, orthopaedic surgery, oral and maxillofacial surgery, radiology, imaging, इनकी क्लासेस चलती है आपको हॉस्पिटल बिल्डिंग में। कॉलेज के पास अपनी हॉस्टल है, गर्ल्स हॉस्टल अलग है, बॉयज़ हॉस्टल अलग है। अगर क्वालिटी ऑफ हॉस्टल्स की बात करें तो गर्ल्स हॉस्टल ठीक ठाक है, कंजस्टेड वो भी है। अब बात करें बॉयज़ हॉस्टल की तो ठीक ठाक है, रहने लायक है, अब रह सकते हैं, ऐसा नहीं कि ख़राब है बहुत, बट कंजस्टेड है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो ढाका सिटी है ये मोस्ट डेंसली पॉपुलेटेड सिटी है वर्ल्ड में। यहाँ का पॉपुलेशन बहुत ही डेंस है, जगह कम है, लोग बहुत ज़्यादा है।
तो इस हिसाब से थोड़ा सा एकोमोडेशन का दिक्कत रहता है, बट अगर बच्चा चाहे तो बाहर फ्लैट पे भी रह सकता है, बट हॉस्टल ऐसे इतना भी ख़राब नहीं है कि हम रह नहीं पाए। मैं आपको जल्द ही हॉस्टल की पूरी वीडियोस, हॉस्टल टूर दिखाऊंगा, जिससे आपको ये जानने में हेल्प मिलेगा कि कैसा है कैसा नहीं है। और इसको मैं बोलूँगा कि हॉस्टल को हम एक क्वालिटी ऑफ हॉस्टल को हम थोड़ा सा डिसएडवांटेज में रख सकते हैं। मैंने बोला था वीडियो में, आपको एडवांटेज भी बताऊँगा, डिसएडवांटेज भी बताऊँगा। ठीक। सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी इस कॉलेज में, ये ढाका में है, मालीबाग जगह का नाम है ढाका में, बांग्लादेश का जो कैपिटल सिटी है वहाँ पे है। ढाका इंटरनेशनल एयरपोर्ट जहाँ पे आपकी फ़्लाइट लैंड करेगी वहाँ से सिर्फ चौदह किलोमीटर दूर है, यानी कि टैक्सी से आप बीस से पच्चीस मिनट में वहाँ पहुँच जाएंगे। Only fourteen kilometre from Dhaka international airport. और हमारा इंडिया का जो एम्बेसी है, यानी कि हाई कमीशन ऑफ जो इंडिया है, वो भी ढाका में है, वहाँ से बस सात किलोमीटर दूर है, ओनली सेवन किलोमीटर। और आप सबको अच्छे से पता है बांग्लादेश हमारा पड़ोसी मुल्क है और हमारा और बांग्लादेश का डिप्लोमेटिक रिलेशन कितना अच्छा है। एम्बेसी हाई कमीशन पास में है, एयरपोर्ट पास में है, ट्रांसपोर्टेशन की कोई दिक्कत रहने ही नहीं वाली है, बीच सिटी में कॉलेज है। एक और बात आप ध्यान दीजिएगा, इसे आप एडवांटेज में रखिएगा, ठीक है, कि दिल्ली से जो ढाका की फ़्लाइट है आठ या नौ हज़ार रुपये की आती है समथिंग, ढाई घंटे की फ़्लाइट है, आठ या नौ हज़ार रुपये की इंडिगो की फ़्लाइट चलती हैं। तो ढाई घंटे में आप दिल्ली से ढाका पहुंच जाइएगा और ढाका से कॉलेज जाने में बीस मिनट लगेगा। तो यानी आपको दिल्ली से कॉलेज जाने में जो टाइम लगा आपका, ये तीन घंटे में पहुंच जाएंगे आप, ठीक है। और बात करें कोलकाता से अगर, तो कोलकाता से पचपन मिनट की फ़्लाइट्स हैं। आप छः से सात हज़ार रुपये के टिकट में पचपन मिनट यानी एक घंटे से कम में भी आप ढाका एयरपोर्ट पहुंच जाइएगा। यानी कोलकाता से कॉलेज जाने में आपको एक घंटा दस पंद्रह मिनट का टाइम लगेगा बस। अब आप दिल्ली में भी पढ़ाई करते हैं, अगर बिहार के रहने वाले हैं, यूपी के रहते, इतना टाइम आपको वहाँ से यहाँ आने में लग जाता, आठ घंटा नौ घंटा दस घंटा। इससे जल्दी आप इस मेडिकल कॉलेज में पहुँच जाइएगा। तो ट्रांसपोर्टेशन कितना ईजी है। कोलकाता से आप बस लेके जा सकते हैं, अठारह सौ से दो हज़ार की टिकट आती है, दस घंटे में बस आपको छोड़ देगी ढाका में। तो ट्रांसपोर्टेशन हमारा पड़ोसी मुल्क है, कभी हमारे देश का ही पार्ट था, कभी भी एक इशू आपके लिए आपके पेरेंट के लिए नहीं रहने वाला है कॉलेज में अगर बात करें तो। कॉलेज की जो एकेडमिक बिल्डिंग है इसमें चार लेक्चर हॉल्स हैं, फुल्ली ऑडियो विजुअल फैसिलिटीज़ के साथ। इसी में आपके लाइब्रेरी भी है, इसमें आपका, इसमें आपके टीचर्स का है, इसमें आपके सारे डिपार्टमेंट्स के अलग अलग classrooms है जहाँ आपकी पढ़ाई होती है, सारे डिपार्टमेंट्स के laboratories हैं, state of the art facilities है सब में, ठीक है। आपका लाइब्रेरी जो है वो सेंट्रलाइज सिस्टम से बना हुआ है और हर तरह के इंडियन बुक्स, मेडिकल के टेक्स्ट, सपोर्ट सब कुछ उसमें अवेलेबल है। लाइब्रेरी बहुत ही एडवांस है Dr. Sirajul Islam Medical College का। आप सेल्फ स्टडी करना चाहें तो वहाँ बैठ के आराम से कर सकते हैं। टीचर्स के पढ़ने का अलग है, बच्चों के पढ़ने का अलग बना हुआ है उसमें, ठीक है। जो लाइब्रेरी है आठ बजे सुबह में खुलता है और रात के आठ बजे बंद हो जाता है। फ्राइडे को क्लोज रहता है, बाकी मंडे टू संडे ओपन रहता है फ्राइडे छोड़ के। तो ये एकेडमिक बिल्डिंग आपका है यहाँ पे, और इससे हॉस्टल जो आपके ठीक इसके पीछे है, यानी कि यहाँ से आपको ढाई किलोमीटर दो किलोमीटर के रेंज में ही हॉस्टल्स हैं जो भी हैं। तो आपको वो ट्रैवलिंग का भी कोई इशू नहीं रहने वाला है अगर आप चूज करते हैं Dr. Sirajul Islam Medical College को अपने एमबीबीएस की पढ़ाई के लिए। और आप सबको पता है हमारा पड़ोसी मुल्क है तो डिजीज़ एक जैसी है, ठीक है, हमारा मेडिकल सिस्टम एक जैसा है, तो हमारी मेडिकल की पढ़ाई एक जैसी है, हमारे बुक्स सेम चलते हैं, सेम जो बुक्स हम यहाँ पढ़ते हैं वही बुक्स वहाँ पढ़ाया जाता है। लैंग्वेज की कोई इशू नहीं है, पूरी की पूरी पढ़ाई यहाँ पर इंग्लिश में होती है।
ये सारी जो आप देख रहे हैं फैसिलिटीज़, ये Dr. Sirajul Islam Medical College में है। तो अब आपको अगर चूज करना हो mbbs in bangladesh और आपको चूज करना हो Dr. Sirajul Islam Medical College, तो ये सब डिटेल्स आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। अब हम आते हैं, बात करते हैं जो अदर एस्पेक्ट्स है कॉलेज का, जिससे भी आपको और हेल्प मिल सकता है अगर आप डिसाइड करते हैं या Admission लेने का। तो जो Admission आप लेते हैं तो एक बच्चे के मन में डर होता है कि अगर हम एक्सपेल हो गए, किसी कारणवश हमारा नाम जो है कॉलेज के स्टूडेंट लिस्ट से कट गया, ये हम बहुत लोग बोलते हैं अब्रॉड जाते हैं बट हमें वो बीच में निकाल देते हैं, एक्सपेल कर देते हैं। तो अगर आप Dr. Sirajul Islam Medical College में पढ़ने जाते हैं तो वो कौन-कौन से पॉइंट्स होंगे जहाँ पे आपका नाम रजिस्टर से कट हो सकता है, एक्सपेल हो सकते हैं। पहला ये होगा कि आप बिना बताए, विदाउट परमिशन, तीन महीने से अधिक लगातार आप क्लास छोड़ देते हैं। तीन मंथ से अधिक लगातार आप क्लास छोड़ देते हैं तो आपका नाम रजिस्टर से कट हो जाएगा, पहला। दूसरा, डिसिप्लिनरी एक्शन, आपने कोई ऐसी गलती की जो नहीं करना चाहिए, डिसिप्लिन के बेस पे आपको करना ही नहीं चाहिए था, तो भी आपका नाम स्कूल के रजिस्टर से कट हो जाएगा यूनिवर्सिटी के। तीसरी है, आपने फ़ी पे नहीं किया, ड्यू डेट आ गया, तीन महीना बीत गया ड्यू डेट का, तब भी आपने पे नहीं किया, तो भी आपका नाम स्कूल में Admission से कट जाएगा। अब कट गया तो क्या आपकी पढ़ाई खत्म हो गई कॉलेज में? नहीं, री नाम आपका ऐड हो सकता है, उसके लिए भी तीन कंडीशन है। अगर आपका नाम आज कट हुआ, आज कॉलेज के मतलब डायरेक्टर से कट हो गया, तो आने वाले तीन महीने तक, ठीक है, अगर आप अपना अपना ड्यूज़ क्लियर कर देते हैं, और ये सिर्फ तब होगा जब आपको ड्यूज के लिए निकाला गया हो, डिसिप्लिनरी एक्शन में निकाला गया हो तो दोबारा नाम ऐड नहीं होगा। ड्यूज की वजह से पैसा आप पे ना कर पाए हो, नाम कट गया हो, तो अगर आपका नाम आज कट हुआ है और तीन महीने के अंदर अगर अपना पुराना ड्यूज़ क्लियर कर देते हैं और पचहत्तर सौ वहाँ का जो टाका है उसका फ़ाइन दे देते हैं, आपका नाम दोबारा ऐड हो जाएगा। अगर आप तीन महीने से लेट हो जाते हैं नाम कटने के बाद और बारह महीने से कम में दोबारा Admission लेना चाहते हैं, री ऐड करना चाहते हैं नाम, तो भी आप ले सकते हैं। आप पुराना ड्यूज़ क्लियर कीजिए और दस हज़ार टका का फ़ाइन पे कीजिए, हो जाएगा। बट अगर आपका नाम कटे कॉलेज में एक साल से ऊपर हो गया है तो देयर इज़ नो चांस, कोई चांस नहीं है कि आपका दोबारा Admission हो। तो इन रीजन से आपका नाम कट हो सकता है और उसके बाद भी आपका मौका रहेगा दोबारा ऐड होने का। तो इस डर को भी बच्चे अपने मन से निकाल सकता है वहाँ जाने से पहले, ठीक। अब बात करते हैं कि जो वहाँ पे आपका अटेंडेंस की बात करते हैं, हर पेरेंट के मन में होता है, हर बच्चे के मन में होता है अटेंडेंस कॉलेज में क्या होना चाहिए। मिनिमम आपका अटेंडेंस 75% होना ही चाहिए Dr. Sirajul Islam Medical College में ही नहीं, बांग्लादेश के जितने मेडिकल कॉलेज है सब में, तभी जाके जो ढाका यूनिवर्सिटी जो है, यूनिवर्सिटी ऑफ ढाका जो प्रोफेशनल एग्जाम लेती है ना, तभी आप उसमें अपीयर हो सकते हो। पूरी मेडिकल देखिए कोर्स के दौरान आपको चार प्रोफेशनल एग्जाम देने होते हैं। अब जैसे ये यूनिवर्सिटी है हमारी, ये यूनिवर्सिटी ऑफ ढाका, ढाका यूनिवर्सिटी के अंदर में ही एफिलिएटेड है। कोई भी कॉलेज होता है वो किसी यूनिवर्सिटी के अंदर में एफिलिएट होता है, तो Dr. Sirajul Islam Medical College जो है ये ढाका यूनिवर्सिटी के अंदर में एफिलिएटेड है।
तो चार एग्जाम होते हैं प्रोफेशनल, जिसके बाद आपको डॉक्टर बोला जाता है। पहला प्रोफ, फर्स्ट प्रोफ जिसको बोलते हैं वो होता है डेढ़ साल पे, दूसरा होता है ढाई साल पे, तीसरा होता है साढ़े तीन साल पे, और चौथा होता है आपका पाँचवें साल के बाद फाइनल प्रोफेशनल जिसको बोलते हैं। ये चारों एग्जाम को क्लियर करना होता है जो यूनिवर्सिटी लेती है मेडिकल कॉलेज का, तब आप जाके एक डॉक्टर बनते हैं वहाँ पे। और इन चारों एग्जाम में अपीयर होने के लिए जो मिनिमम अटेंडेंस रिक्वायर्ड है, मिनिमम अटेंडेंस रिक्वायर्ड है वो है सेवेंटी फाइव परसेंट, तो आपको इतना अटेंडेंस तो मेंटेन रखना ही पड़ेगा। अच्छा, एक और बात बच्चों को हमेशा आता है कि अगर कभी वो कोई क्लास मिस कर देते हैं, एबसेंट हो जाते हैं, तो क्या होगा कॉलेज में? एक क्लास मिस करने पे आपको सौ टका का फ़ाइन है। अगर आप बिना बताए, बिना किसी रीज़न के गायब हो गए हैं, हेल्थ इशूज है, कोई ऐसा वैलिड रीज़न है तो कोई फ़ाइन नहीं है, बट अगर बिना बताए जाते हैं तो फ़ाइन है। हॉस्पिटल की बात करें यहाँ की तो उसमें ICU facilities, laboratories, state of the art facilities, surgery, हर एक डिपार्टमेंट है जहाँ से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। जो हम बात करते हैं ना कि जब हम विदेश से पढ़ाई करने जाते हैं तो हमारा क्लिनिकल एक्सपोजर कैसा होगा, यहाँ पे बेहतरीन क्लिनिकल एक्सपोजर है आपको। आप यहाँ बहुत कुछ सीख सकते हैं, प्रैक्टिकल इंडिया की तरह सर्जरीज में जाके, अलग अलग डिपार्टमेंट्स में जाके, जो पूरे पाँच साल के कोर्स में आप एक बेहतरीन डॉक्टर बन सकते हैं। और मैं ये बिल्कुल कह सकता हूँ कि Dr. Sirajul Islam Medical College की जो पढ़ाई है बिल्कुल इंडिया में होने वाली पढ़ाई के सिमिलर है। Quality ऑफ जो क्लिनिकल एक्सपोजर है बिल्कुल इंडिया में जैसा होता है वैसा ही है। अब बात करते हैं कि ये बताइए, अगर आप Admission लेना चाहते हैं इस कॉलेज में तो कैसे लीजिएगा। कुछ Admission लेने के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं दिए हुए नंबर पे, जैसे कि हमारे टोल फ्री नंबर पे one eight double zero two zero two double zero four one पे, या जो मोबाइल नंबर है nine eight three five zero seven zero one seven zero. और जो हमारे एक्सपर्ट काउंसलर है स्टेप बाय स्टेप आपको गाइड करेंगे कैसे Admission होगा। आपको कुछ नहीं करना, घर बैठे आपका सहूलियत से Admission हो जाएगा और आप पढ़ने चले जाएंगे। जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो होगी टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट, पासपोर्ट और आपके फोटोग्राफ्स और नीट का स्कोर कार्ड। बस ये डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास हैं तो आपका Admission स्टेप बाय स्टेप हमारे एक्सपर्ट काउंसलर्स गाइड करेंगे कैसे होगा, पहला स्टेप क्या होगा, सेकंड स्टेप क्या, जब भी आप कॉल करेंगे ए टू जेड आपको डिटेल्स देंगे। अब बात करते हैं फ़ी की। फ़ी कितना है Dr. Sirajul Islam Medical College का? तो विथ हॉस्टल हम बात करते हैं, विथ ट्यूशन फ़ी सब कुछ मिला के, with hostel with tuition fee जो टोटल खर्च है ये है forty two thousand U S dollars, बयालीस हज़ार यू एस डॉलर्स। अगर आप हॉस्टल नहीं लेते हैं, हॉस्टल नहीं लेते हैं तो जो आपका एक्सपेंस आएगा जैसे छः हज़ार कम हो जाएगा, तो आपका हो जाएगा वो thirty six thousand U S dollars पूरे कोर्स का पाँच साल का ये फ़ी है। इसमें से बीस हज़ार डॉलर जो है वो Admission फ़ी है। अब आइए हम इस पैसे का ब्रेकअप कर देते हैं। दो सौ डॉलर हर महीने की ट्यूशन फ़ी है और हॉस्टल फ़ी है, यानी कि सौ डॉलर ट्यूशन फ़ी है महीने की, सौ डॉलर आपका हॉस्टल फ़ी है। तो अगर आप हॉस्टल नहीं लेते हैं तो सौ सौ डॉलर आपका छूट जाता है, वही छः हज़ार मैंने कम कर दिया साठ महीने का। बट अगर आप हॉस्टल लेते हैं तो दो सौ डॉलर पर महीने का हो गया, तो ये हो गया बारह हज़ार डॉलर। अब बचे हुए तीस हज़ार डॉलर का जो ब्रेकअप है वो ऐसे है, बीस हज़ार जो है आपका वो Admission फ़ी है, government Dhaka university and Bangladesh medical and dental council registration fee तीन हज़ार U S dollars, clinical training fee फील्ड विजिट और स्टडी टूर जो होता है उसका three thousand U S dollars, miscellaneous है दो हज़ार U S dollars, internship training allowance है दो हज़ार डॉलर्स। तो ये सब मिला के बनते हैं thirty thousand dollars plus twelve thousand for tuition and hostel. तो ये रहा आपके पूरे पैसे का ब्रेकअप जो आप पे कर रहे हैं, वो कहाँ कहाँ आपका पैसा जा रहा है, ताकि आपको समझने में आसानी हो, ठीक है। तो मैंने आपको समझा दिया कि इसका फ़ी कैसा है, Admission Process क्या है, डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड कौन कौन से हैं, हिस्ट्री क्या है, बिल्डिंग्स के बारे में बता दिया, डिस्टेंस बता दिया इंडिया से, और आपका ढाका में एम्बेसी से कितनी दूर है, एयरपोर्ट से कितनी दूर है, ये सब जो की पॉइंट्स है, जो मेजर पॉइंट्स है जो आपको जानना चाहिए। और एक और बात करते हैं कि क्या ये कॉलेज एनएमसी के सभी गाइडलाइंस को फुलफिल कर रही है? तो बिल्कुल फुलफिल कर रही है। यहाँ पे आपके पाँच साल का पढ़ाई है, ठीक है। तो फाइव इयर्स की आपकी पढ़ाई यहाँ पे होनी है। पाँच साल आप पढ़ेंगे तो यानी साठ महीने का थ्योरेटिकल आपने किया, थ्योरी। एनएमसी बोलती है फिफ्टी फोर मंथ्स का थ्योरी होना चाहिए। यहाँ पे भी मैंडेटरी इंटर्नशिप है बारह महीने की, जैसे एनएमसी बोलती है ना, आप जिस भी कॉलेज में पढ़ने जा रहे हो वहाँ से इंटर्नशिप करके आओ। इस कॉलेज में मैंडेटरी इंटर्नशिप है, तभी तो जाके आपको लाइसेंस मिलेगा वहाँ पे। बीएमडीसी में रजिस्टर्ड होने के लिए आपको बारह महीने की इंटर्नशिप करनी पड़ेगी वहाँ पे। तो थ्योरी भी है और आपका इंटर्नशिप भी है, ताकि आपको मिल सके वहाँ पे लाइसेंस टू प्रैक्टिस। आपको लाइसेंस भी मिलेगा बांग्लादेश मेडिकल एंड डेंटल जो काउंसिल है उसके थ्रू। पूरी की पूरी पढ़ाई इंग्लिश में है। और बात करें सिलेबस की तो एज इट इज़ इंडिया जैसा है, एनएमसी की सारी गाइडलाइंस को फुलफिल कर रहा है, ठीक है। तो आप आराम से प्लान कर सकते हैं, आप ईजी होकर यहाँ पे Admission लेकर पढ़ने जा सकते हैं। एनएमसी की तरफ से कोई इशू नहीं आने वाला है। Quality ऑफ एजुकेशन जो है ए क्लास का है। खाने की बात करें, सबसे इंपॉर्टेंट, इंडिया का नेबर कंट्री है, ढाके में जो फूड्स अवेलेबल है जस्ट लाइक इंडिया, तो खाने का तो कोई इशू है ही नहीं। जैसे इंडिया में वैसे वहाँ खाना है, खाने में तो कोई अंतर हो ही नहीं सकता है। तो फूड तो कोई फैक्टर है नहीं, इसको हटा देते हैं। क्लाइमेट की बात करें, वो बात जो है उसकी बात भी छोड़ देते हैं। जस्ट लाइक इंडिया, जो हमारे इंडिया में क्लाइमेट है यही क्लाइमेट वहाँ है, तो जो बीमारी यहाँ है वो बीमारी वहाँ है। क्लिनिकल एक ग्रेड का है उसको भी छोड़ देते हैं। जो हाईटेक फैसिलिटीज़ है, आईसीयूज है, जो लैब्स है, जो laboratories है, उसमें जो फैसिलिटीज़ है वो ए प्लस की ए क्वालिटी की है, वो भी कोई कंसर्न नहीं है। तो किसी भी एंगल से कॉलेज में कोई कमी नहीं है, एक क्लास की कॉलेज है, आप बिल्कुल Admission ले सकते हैं। अभी भी इस वीडियो के बाद भी कोई डाउट अगर आपके मन में रह गया हो, आप कॉल कर सकते हैं दिए हुए टोल फ्री नंबर पे, और आप बात कर सकते हैं मुझसे या जो भी काउंसलर अवेलेबल हो उनसे, और वो आपको गाइड करेंगे step by step. Thank you so much.
रे म प प ग स ग नि प म प ग म रे।